नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kk Science study point में। और आज हम क्लास कराएंगे math की। math में हमने पहला पोर्शन लिया है आज, प्रतिशतता percentage. ये तो सभी जानते हैं कि math सभी एग्जाम में आता है, कंपटीशन का कोई सा भी एग्जाम हो सब में math चलता है। और math में भी जो percentage है वो सर्वोपरि है, सबसे ऊपर percentage को रखा गया है math में, जिसके सर्वाधिक क्वेश्चन सभी कंपटीशन एग्जाम में आते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, एक बटे दो प्रतिशत को दशमलव भिन्न में बदलो, भिन्न में बदलो। ये जो percentage है इसका मतलब होता है एक बटे सौ। तो इसे करेंगे हम एक बटे दो गुणा एक बटे सौ, तो ये हो जाएगा एक बटे दो सौ। अब दो सौ से हम एक को भाग देंगे, नहीं जाने की, पॉइंट लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, तब भी नहीं जाने की, एक जीरो और लगाएंगे तो सौ हो जाएगा, तब भी नहीं जाने की, एक जीरो और लगाएंगे तो हो जाएगा एक हज़ार। तो दो सौ पंजे होता है एक हज़ार। तो इसका आंसर आया zero point zero zero five. दूसरा क्वेश्चन है seven point three one percent को दशमलव भिन्न में बदलो। तो इसका भी वही सीन है जो अभी कराया था हमने। इस percentage का मतलब होता है एक बटे सौ, percentage equal to one upon hundred. तो इसे करेंगे seven point three one into one upon hundred, तो हो जाएगा सेवन पॉइंट थ्री वन बटे सौ। यहाँ से इस पॉइंट को हटाएंगे और नीचे बढ़ जाएंगे दो जीरो, तो हो जाएगा सेवन थ्री वन अपॉन दस हज़ार। अब इससे हम सात सौ इकतीस को भाग देंगे, एक दो तीन चार और सात सौ इकतीस, पॉइंट लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, तब भी कम है क्योंकि ये दस हज़ार है और ये सात हज़ार है। एक, एक जीरो लगाएंगे और यहाँ भी एक जीरो बढ़ाएंगे तो हो जाएगा तिहत्तर हज़ार। और दस हज़ार सेवन जार हो जाएगा सत्तर हज़ार, जीरो जीरो वन थ्री। फिर यहाँ जीरो बढ़ाएंगे तो ये तीन बार जाएगा तो ये हो जाएगा तीस हज़ार।
फिर वन टू थ्री, एक जीरो और बढ़ाएंगे, ये जाएगा आपकी बार एक बार, तो हो जाएगा दस हज़ार। तो इसका आंसर आया zero point zero seven three one. तीसरा क्वेश्चन है दो सौ बटे तीन को प्रतिशत भिन्न में बदलो। तो इसमें हम हमें दे रखा दो सौ, दो सौ बटे तीन, तो तीन से हम भाग देंगे दो सौ को, तीन छंग अट्ठारह, दो बचा जीरो हो जाएगा, तीन छंग अट्ठारह, तो ये बचा दो, तो ये हो जाएगा छियासठ सही दो बटे तीन प्रतिशत। ये इसका आंसर है। दूसरा टाइप है हमारा का व से से संबंधित प्रश्न। इसमें पहला क्वेश्चन है चालीस बीस का कितने प्रतिशत है। तो ये जो बीस है ना, बीस का, तो का आता हमेशा नीचे, हमेशा नीचे, और दूसरी संख्या ऊपर, दूसरी संख्या ऊपर, और का हमेशा नीचे। तो इसमें हो जाएगा बीस और ऊपर चालीस और गुणा सौ, तो बीस ही कन बीस और बीस दूनी चालीस, तो हो जाएगा दो सौ प्रतिशत। दूसरा क्वेश्चन है काका एक सौ बीस का कितने प्रतिशत साठ है। तो इसमें जो का है ये हमेशा नीचे आएगा, तो ये हो जाएगा साठ बटे एक सौ बीस, क्योंकि का है और गुणा सौ, साठ इकन साठ, साठ दूनी एक सौ बीस और दो इकन दो, दो पंचे दस, तो हो जाएगा पचास प्रतिशत। तीसरा क्वेश्चन है इसका, तीन किलोग्राम का कितने प्रतिशत पंद्रह ग्राम है। फिर वही इसमें का आया है और का आता हमेशा नीचा, और इधर रखा किलोग्राम में, ये वैल्यू दे रखी है ग्राम में, तो लिखेंगे पहले वन के जी इक्वल टू एक हज़ार ग्राम, तो थ्री के जी हो जाएगा तीन हज़ार ग्राम, और ये नीचे आ जाएगा इस टाइप से पंद्रह बटे तीन हज़ार और गुणा सौ, दो जीरो से दो जीरो और पंद्रह इकन पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तो हो जाएगा एक बटे दो या जीरो पॉइंट फाइव प्रतिशत।
चौथा क्वेश्चन आता है, पचास चालीस से कितने प्रतिशत अधिक है? पहले था का, तो का आता था नीचे, अब की बार है से, से भी आएगा नीचे, लेकिन दोनों का अंतर आ जाएगा ऊपर। तो लिखेंगे हम से हमेशा नीचे और अंतर ऊपर। तो लिखेंगे हम चालीस और पचास माइनस चालीस गुणा सौ, तो हो जाएगा दस बटे चालीस गुणा सौ, तो हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत। पांचवा क्वेश्चन है हमारा, सत्तर अस्सी से कितने प्रतिशत कम है? ये भी से है तो से हमेशा नीचे आता है, तो लिखेंगे अस्सी और अंतर आ जाएगा ऊपर अस्सी माइनस सत्तर और गुणा सौ, तो हो जाएगा दस बटे अस्सी गुणा सौ, तो एक जीरो से एक जीरो और दो चौक आठ, दो पंजे दस और दो दूनी चार और दो दूनी चार, दो पंजे दस, तो हो जाएगा पच्चीस बटे दो या बारह सही एक बटे दो प्रतिशत। फिर आता है इसका तीसरा तरीका है नई संख्या ज्ञात करने के आधार पर प्रश्न। यहाँ से भी एक क्वेश्चन चलता है एसएससी में और पुलिस में भी चलता है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। और यूपी टेट में भी आता है इसमें से, यूपी टेट और SUPERTET में तो बहुत आता है क्वेश्चन इसमें से, और यूपी टेट में तो इसमें है चार सौ का का मतलब होता है गुणा, गुणा बीस बटे सौ प्लस आठ सौ गुणा six point two five upon सौ, तो बीस इकन बीस, बीस पंजे सौ और पाँच इकन पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, तो हो जाएगा अस्सी प्लस दो जीरो से दो जीरो और ये हो जाएगा आठ पंजे चालीस, आठ दूनी सोलह चार बीस, हासिल दो, आठ छः अड़तालीस और दो पचास, और दो के बाद पॉइंट लग जाएगा, तो हो जाएगा अस्सी प्लस पचास बराबर एक सौ तीस, तो हो जाएगा एक सौ तीस प्रतिशत। दूसरा क्वेश्चन है सात सौ का चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत प्लस तीन सौ का तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत, तो हो जाएगा सात सौ गुणा चौदह सत्ते अट्ठानवे दो सौ, सौ बटे सात परसेंट प्लस तीन सौ गुणा तैंतीस हज़ार निन्यानवे और एक सौ सौ बटे तीन प्रतिशत। और प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे सौ। यहाँ पर तो हो जाएगा सात सौ गुणा सौ बटे सात सौ प्लस तीन सौ गुणा सौ बटे तीन गुणा वन अपॉन सौ, ये वाला, ये। तो सात सौ गुणा सौ बटे सात सौ प्लस तीन सौ गुणा सौ बटे तीन सौ, तीन सौ से तीन सौ कट गया, सात सौ सात सौ कट गया, तो सौ प्लस सौ बराबर दो सौ प्रतिशत। तीसरा क्वेश्चन है आठ सौ का पच्चीस प्रतिशत प्लस सोलह सौ का सिक्स पॉइंट टू फाइव प्रतिशत। तो लेंगे आठ सौ गुणा पच्चीस बटे सौ प्लस सोलह सौ गुणा सिक्स पॉइंट टू फाइव बटे सौ। तो दो जीरो से दो जीरो, इधर दो जीरो से दो जीरो, तो हो जाएगा पच्चीस अट्ठे दो सौ प्लस सोलह पंजे अस्सी, ये गुणा करेंगे इसकी हम यहाँ पर सिक्स पॉइंट टू फाइव की और सोलह से करेंगे, सोलह पंजे अस्सी जीरो हासिल आठ, सोलह दूनी बत्तीस और आठ चालीस हासिल चार, सोलह छंग छियानवे और चार सौ, और दो के बाद पॉइंट है तो हो जाएगा सौ, तो हो जाएगा तीन सौ। प्रतिशतता का चौथा स्टेप है पहली संख्या की तुलना कर दूसरी संख्या ज्ञात करने के आधार पर प्रश्न। ये चौथा स्टेप है। तो इसमें पहला क्वेश्चन दे रखा, मुनेश के वेतन का पचास प्रतिशत पाँच सौ हो तो उसका वेतन कितना होगा। जब पचास प्रतिशत पर पाँच सौ है तो सीधी सी बात है सौ पर क्या हो जाएगा, एक हजार हो जाएगा। देखो पाँच सौ पर कितना दे रखा, पचास पर कितना दे रखा पाँच सौ, और एक पर कितना हो जाएगा पाँच सौ बटे पचास, तो जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच एक पाँच, पाँच एक पाँच, तो हो गया दस। एक पर दस है तो सौ पर कितना हो जाएगा, सौ प्रतिशत पर कितना हो जाएगा, दस गुणा सौ बराबर एक हजार।
दूसरा क्वेश्चन है, किसी संख्या का पंद्रह प्रतिशत दो सौ पच्चीस है तो वह संख्या क्या होगी, यानी सौ प्रतिशत की संख्या क्या होगी। तो करेंगे इसे पंद्रह बराबर क्या दे रखा दो सौ पच्चीस, तो एक बराबर क्या हो जाएगा दो सौ पच्चीस बटे पंद्रह, तो पंद्रह ही कन पंद्रह और पंद्रह ही कन पंद्रह कितना बचा सात, और पंद्रह पंजे पचहत्तर, तो क्या हो जाएगा पंद्रह आ गया। जब एक पर पंद्रह, जब एक पर पंद्रह है तो सौ पर कितना हो जाएगा पंद्रह गुणा सौ बराबर पंद्रह सौ। किसी संख्या का सत्रह प्रतिशत तेरह सौ साठ हो तो उसी संख्या का बीस प्रतिशत क्या होगा। ये थोड़ा उससे हटके है जो भी पिछले कराया था, तो इसमें करेंगे सत्रह का कितने परसेंट है तेरह सौ साठ है, तो एक का कितना हो जाएगा तेरह सौ साठ बटे सत्रह, और ये वाली संख्या यहाँ आ जाएगी गुणा में बीस, तो सत्रह ही कन सत्रह और सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, तो हो ये हो गया अस्सी गुणा बीस बराबर सोलह सौ। ये वाली संख्या यहाँ गुणा में आ जाएगी, बाकी और कुछ नहीं करना इसमें। किसी संख्या में बीस प्रतिशत की कमी करने से वह चौबीस सौ हो जाती है, वह संख्या क्या होगी। तो पहले संख्या कितनी थी सौ प्रतिशत थी, कमी कितने की हुई बीस की, तो कितना हो जाएगा अस्सी प्रतिशत। तो जो अस्सी की वैल्यू है वो दे रखी है हमें चौबीस सौ, तो एक की हो जाएगी चौबीस सौ बटे अस्सी, एक जीरो से एक जीरो, आठ ठीक आठ, आठ तिया चौबीस, तो तीस आ गया एक का, तो सौ का कितना जाएगा सौ प्रतिशत का तीस गुणा सौ बराबर तीन हजार। पांचवा क्वेश्चन है, अमोद के वेतन में बीस प्रतिशत वृद्धि होने से उसका वेतन चौदह हजार चार सौ हो जाता है, तो उसका वेतन कितना था, यानी पहला जो वेतन था वो कितना था। तो पहले था सौ परसेंट, बीस की वृद्धि हुई तो ये हो गया एक सौ बीस। एक सौ बीस कितने के बराबर है? चौदह हज़ार चार सौ के। तो एक क्या हो जाएगा? चौदह हज़ार चार सौ बटे एक सौ बीस। तो एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, बारह कन बारह और बारह बारह हम एक सौ चवालीस तो हो जाएगा एक सौ बीस। तो एक का एक सौ बीस हुआ तो सौ का कितना हो जाएगा? तो सौ प्रतिशत बराबर एक सौ बीस गुणा सौ तो हो जाएगा बारह हज़ार। पांचवा क्वेश्चन है, निखिल के वेतन में बीस प्रतिशत वृद्धि होने से उसका वेतन 1920 हो जाता है। यदि पच्चीस प्रतिशत कमी हो तो उसका वेतन कितना होगा? पहले था सौ प्रतिशत, फिर उसके बाद उसमें बीस की वृद्धि हुई तो हो गया उन्नीस सौ बीस। तो लिखेंगे पहले पहले था सौ प्रतिशत, बीस की वृद्धि हुई तो प्लस बीस, ये हो जाएगा एक सौ बीस प्रतिशत। एक सौ बीस है उन्नीस सौ बीस के इक्वल तो उन्नीस सौ बीस, तो एक के बराबर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ बीस बटे एक सौ बीस गुणा में यह आएगा। पच्चीस प्रतिशत की कमी हुई है तो इसे हम घटाएंगे सौ में से, सौ माइनस पच्चीस तो ये हो जाएगा, यह एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और बारह कन बारह, बारह कन बारह, यहाँ बचा सात और बारह छंग बहत्तर, ये हो जाएगा सोलह गुणा पिछहत्तर। तो यह करेंगे सोलह गुणा पिछहत्तर, सोलह पंजे अस्सी हासिल आठ, सोलह सत्ते एक सौ बारह और आठ एक सौ बीस, तो यह जाएगा बारह सौ। क्वेश्चन है दो सौ का बीस प्रतिशत का पचास प्रतिशत क्या होगा? जो का है, का का मतलब होता है गुणा, तो लिखेंगे दो सौ गुणा बीस बटे सौ और गुणा इसके स्थान पर भी गुणा, इसके स्थान पर भी गुणा पचास बटे सौ। तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, इधर एक जीरो से एक जीरो और इस एक जीरो से ये वाला जीरो, तो हो जाएगा दो गुणा दो गुणा पाँच, तो हो जाएगा दो दूनी चार और चार गुणा पाँच बीस, तो हो जाएगा बीस प्रतिशत। सातवां क्वेश्चन है इसका, x का मान क्या होगा यदि x का तीस प्रतिशत पिछहत्तर हो? तो लिखेंगे x गुणा तीस बटे सौ और बराबर पिछहत्तर, तो हो जाएगा एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और ये हो जाएगा x बराबर पिछहत्तर गुणा दस बटे तीन, क्योंकि ये तीन जो है नीचे भाग में पहुंच जाएगा, काटेंगे तीन ही तीन, तीन दूनी छः और तीन पंजे पंद्रह और x बराबर हो जाएगा दो सौ पचास प्रतिशत।